दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर से आपके अपने चैनल ABHIYANTA CLASSES में। तो फ्रेंड्स अभी हम प्रभात खबर के ऑफिशियल वेबसाइट पर अब देख सकते हैं प्रभात खबर का जो न्यूज़ है वो अभी अभी जेई के रिगार्डिंग छापा है। जैसा कि आप पहले डेट देख लीजिए, 26 जुलाई 2021 आज के डेट में 5 नंबर पेज में आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि थोड़ा सा नीचे है। यहाँ पर देखिए आपको ये मिल जाएगा, आपको यहाँ पर आर्टिकल छपी है जेई के रिगार्डिंग। जैसा कि देख सकते हैं आप, जेई काउंसलिंग मामले पर 3 अगस्त को होगी अगली सुनवाई। ये तो बात ठीक है, 3 अगस्त को होगी, सब लोग जान रहे हैं, लेकिन इसके अंदर पढ़ेंगे तो आपका होश उड़ जाएगा। जैसा कि देखिए यहाँ पर लिखा गया है, रिजल्ट निकलने में 3 महीने तक का होगा देरी। सबसे पहले हम इस पर बात कर लेते हैं कि प्रभात खबर इतना झूठा न्यूज़ बनाता है, इतना झूठा न्यूज़ छापता है जिसका कोई हद नहीं है। अपने इसके पास कोई नॉलेज नहीं है, इधर उधर से देख के न्यूज़ छापता है। जैसा कि बताया था कि 15 जुलाई को रिजल्ट आएगा जेई का, नहीं आया। उसके बाद आरा के पेपर में छापा था कि 3 महीने तक का देरी हो सकता है अगर याचिकाकर्ताओं के याचिकाकर्ताओं अभ्यर्थियों के पक्ष में रिजल्ट आता है तो 2 से 3 महीना रिजल्ट को फेरबदल करने में लग सकता है। उसी को देखकर ये प्रभात खबर जो है आज अपना पेपर में छापा है। मतलब इसके पास सीधा सीधा कोई नॉलेज नहीं है, अपना नॉलेज इसके पास नहीं है, ये दूसरे का देखा देखी करके बस पेपर में छाप देता है और ये कुछ नहीं करता है। जैसे देखिए क्या लिखा है नीचे कि रिजल्ट में 3 महीने की होगी देरी। जस्ट जो आरा के पेपर में छापा था जस्ट हूबहू छाप दिया, बस डेट में चेंजिंग है। देख सकते हैं कि जेई काउंसलिंग मामले पर 3 अगस्त को हाई कोर्ट में अगली सुनवाई होगी। यदि हाई कोर्ट याचिकाकर्ताओं अभ्यर्थियों के पक्ष में निर्णय लेती है तो पूरे मेरिट लिस्ट को बदलना पड़ेगा। एक बात याद दिलाते हैं कि निर्णय लेगी ही नहीं, पक्ष में निर्णय आएगी ही नहीं, बिल्कुल गलत है बात, ठीक है। तो इसलिए ये सब बिल्कुल गलत है। जैसे देख सकते हैं आप, ऐसे में दो दो ढाई महीने रिजल्ट निकलने में और देरी हो सकती है। बीते 9 जुलाई को कुछ अभ्यर्थी दायर अभ्यर्थी द्वारा दायर किए गए याचिका पर सुनवाई करने करते हुए हाई कोर्ट ने इस पर रोक लगाया था। इन अभ्यर्थियों ने डॉक्टर बहाली के तर्ज पर केंद्र सरकार के बिहार में स्थित संस्थानों में काम करने वाले या कर चुके जेई को भी अनुभव वेटेज का लाभ दिए जाने की मांग है। मांग तो ठीक है, लेकिन एक बात आप सबको बता दूं कि यहाँ परमानेंट जॉब जिनका है उनको वेटेज का लाभ नहीं मिलेगा, मतलब एक्सपीरियंस का लाभ नहीं मिलेगा। बिल्कुल आपको बता दूं कि संविदा जेई को मिलने वाला है और एडवर्टाइजमेंट में कोई चेंजिंग नहीं आता है। हाई कोर्ट से ऐसा नहीं है कि पासा पलट जाएगा, निर्णय दे देगी, ये बिल्कुल गलत है। सो आप लोग निश्चिंत रहें। ये सब जो ऐसा ऐसा जो है ना न्यूज़पेपर छात्रों को भ्रमित करने के लिए सबसे आगे रहता है कि छात्र को कैसे भ्रमित करना, डीमोटिवेट करता है। तीन महीना, तीन महीना देरी होगा, कम से कम नॉलेज रख लिया करो, तीन महीना देरी नहीं होगा। यार बोला था प्रभात खबर तुम भी पंद्रह जुलाई को रिजल्ट आएगा, बहुत बार बहुत बार, पिछले बार भी बहुत बार बोला है, अब विश्वास नहीं होती है। बाइकोट प्रभात खबर। तो यही न्यूज़ था, ये फेक न्यूज़ छापता है, इस पर आप लोग विश्वास नहीं कीजिएगा। हम आपको बता दिए चैनल के माध्यम से। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।